हेलो एवरीवन, आज डेट है 25 ऑफ दिसंबर 2022 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम the Hindu की इंपॉर्टेंट न्यूज़ को एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram channel volcano IAS academy का लिंक दिया हुआ है। आप Telegram channel volcano IAS academy के साथ में जुड़ सकते हैं। वहाँ पर हर exam means UPSC, state PCS and other exams के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ में शेयर की जाती है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करेंगे एक ज्योग्राफिकल मैप क्वेश्चन के साथ में। और आज आपका क्वेश्चन ये है कि महाकाली रिवर को आपको मैप में व्यू करना है, फिर इससे रिलेटेड हर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को एंड इन्फॉर्मेशन को कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था जुआरी रिवर को लेकर के, तो जुआरी रिवर हमारे इंडिया का जो गोवा स्टेट है उसकी लार्जेस्ट रिवर के रूप में फ्लो करती है। ये जो जुआरी रिवर है ये एक टाइडल रिवर है और इसका ओरिजिन वेस्टर्न घाट से होता है। जुआरी रिवर में अलग-अलग डिफरेंट वाटरवे जो है वो गोवा स्टेट में आकर के इसमें मर्ज होते हैं। जैसे कि अगर हम डिस्कस करें तो Mandovi river and Cumbarjua canal. ये जुआरी रिवर और मांडोवी रिवर जो है ये दोनों मिलकर के जो गोवा स्टेट है उसमें एस्चुराइन सिस्टम को एस्टेब्लिश करती हैं और गोवा की जो फार्मिंग इंडस्ट्री है उसके लिए एक फाउंडेशन का रोल प्ले करती हैं। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट हो गए हैं जुआरी रिवर को लेकर के, जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। The Hindu को अगर हम डिस्कस करें तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है the Hindu के फ्रंट पेज पर, और यहाँ पर हमारी जो गवर्नमेंट है उन्होंने आरटीपीसीआर रिपोर्ट के लिए एक इंपॉर्टेंट गाइडलाइंस रिलीज की है कि वो ट्रेवलर जो चाइना और थ्री अदर कंट्रीज जिसमें शामिल हैं Hong Kong, Japan, Thailand and South Korea, अगर यहाँ से आप आ रहे हो तो नेगेटिव आरटीपीसीआर रिपोर्ट जो है वो आपके पास में होनी चाहिए। साथ ही साथ में जो हमारी गवर्नमेंट है उन्होंने जो भी इंटरनेशनल फ्लाइट इंडिया में आ रही हैं उनमें जितने भी पैसेंजर हैं उनमें से टू परसेंट की रैंडम टेस्टिंग करना भी स्टार्ट कर दिया है, ताकि अदर कंट्रीज से जो हमारी कनेक्टिविटी है क्या वहाँ से भी कोविड के केसेज जो हैं वो इंडिया में इंक्रीज देखने को ना मिले। तो यहाँ पर बात की गई है आरटीपीसीआर रिपोर्ट की, तो इससे रिलेटेड हम कुछ बेसिक फैक्ट डिस्कस करेंगे कि कैसे क्या होता है आरटीपीसीआर रिपोर्ट और कैसे इसका एक बेसिक हिस्ट्री बैकग्राउंड जो है हम डिस्कस कर लेते हैं। तो देखो, एक अमेरिकन बायोकेमिस्ट जिनका नाम है कैरी मुलिस, कैरी मुलिस, इन्होंने जो है वो पीसीआर टेक्निक को, अ, मतलब एक तरीके से इसकी खोज की थी, डिस्कवरी की थी, और इसके लिए कैरी मुलिस को 1993 में नोबेल प्राइज भी दिया गया था, जो केमिस्ट्री बैकग्राउंड है उसमें। यहाँ पर अगर हम डिस्कस करें तो इसमें क्या किया जाता है, पीसीआर जो रिपोर्ट होती है इसमें किसी भी ह्यूमन बॉडी के अलग-अलग पार्ट से कुछ सैंपल लिए जाते हैं और इसमें जो डीएनए का जो सैंपल लिया जाता है फिर उसकी कॉपी जो है वो बनाई जाती है एक एंजाइम का यूज़ करते हुए, और एंजाइम का नाम है पॉलीमरेज।
अब जब इसकी कॉपी जब बनती है तो डीएनए की जो चेन रिएक्शन होती है उसको यहाँ पर व्यू किया जाता है कि एक्सपोनेंशियली जो डीएनए है वो अपने आप को कॉपी कर रहा है, मतलब एक से दो, दो से चार, चार से आठ, इस तरीके से। उसके बाद में जब एक्सपोनेंशियली डीएनए अपने आप को कॉपी करता है तो उसके बाद में डीएनए को व्यू किया जाता है और इससे अटैच्ड जो वायरस है उसको व्यू करके जो है पता लगाया जाता है। अब आपको ध्यान में ये रखना है कि जो कोरोना वायरस है वो आरएनए से मिलकर के बना होता है, मतलब राइबोन्यूक्लिक एसिड से मिलकर के बना होता है। तो अब हमें कोरोना वायरस को डिटेक्ट करना है तो पहले आरएनए को डीएनए में कन्वर्ट किया जाता है और इसके लिए एक टेक्निक यूज की जाती है जिसको बोला जाता है रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। इसीलिए जो पीसीआर टेक्निक को यहाँ पर खोजा गया था कैरी मुलिस के द्वारा, उसमें आरटीपीसीआर मतलब पहले आरएनए को डीएनए में कन्वर्ट किया गया, फिर उसकी यहाँ पर ग्रोथ को व्यू किया जाता है और जब एक्सपोनेंशियली वो अपने आप को इंक्रीज करता है तो उसके बाद में यहाँ पर जो है फिर उस डीएनए को व्यू करके कोरोना वायरस को डिटेक्ट किया जाता है। तो यहाँ पर जो प्रोसीजर है आरएनए को डीएनए को कन्वर्ट करने में, इसमें एक एंजाइम का यूज़ किया जाता है जिसको बोला जाता है रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। तो इस तरीके से आरटीपीसीआर रिपोर्ट जो है वो काम करती है और इस तरीके से पता लगाया जाता है कि कोई भी ह्यूमन बॉडी जो है वो कोविड से इफेक्टेड है या फिर नहीं है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, यहाँ देखिए न्यूज़ पेज पर, और यहाँ पर देखो मथुरा कोर्ट जो है उन्होंने शाही ईदगाह मॉस्क्यू जो है उसके एरिया को रिव्यू करने की बात बोल दी है। देखो बहुत सारी जो एक तरीके से पिटीशन मथुरा कोर्ट में लगी हुई थी कि यहाँ पर जो ये ईदगाह, जो शाही ईदगाह मॉस्क्यू का जो फॉर्मेशन किया गया है वो कृष्ण जन्मभूमि वाले रीजन पे किया गया है और इसी को लेकर के रिव्यू करने की बात कि यहाँ पर जांच की जाए, इंस्पेक्शन करवाया जाए और ये सारा इशू है इसको सोल्व किया जाए। तो इसी को लेकर के मथुरा कोर्ट ने बोला है कि जो भी प्रोसीजर है उसको इम्प्लीमेंटेशन करने के लिए पहले हमें जो बेसिक नॉलेज है वो होनी चाहिए कि क्या-क्या इशू है और किस तरीके से किस टाइम में इसका फॉर्मेशन किया गया था और किन बेसिस पर यहाँ पर जो कृष्ण जन्मभूमि को लेकर के जो भी इम्पोर्टेंट बात रखी जाती है उसको लेकर के हमें ट्रेसेज या फिर उससे रिलेटेड कोई इम्पोर्टेंट फैक्ट जो है वो हमें देखने को मिलते हैं नहीं मिलते हैं, इसी को लेकर के जो इंस्पेक्शन जो है वो यहाँ पर किया जाएगा। ट्वेंटी, ट्वेंटी जनवरी का जो इसकी रिपोर्ट है, जब तक इसकी रिपोर्ट जो है वो एक तरीके से सबमिट की जाएगी। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, देखो यहाँ पर हमारे इंडिया का जो नॉर्थ ईस्ट वाला पार्ट है, अगर इंडिया के नॉर्थ ईस्ट वाला पार्ट अगर आप व्यू करोगे तो इस तरीके से आप देखिए, देखो यहाँ पर जो है वो म्यांमार कंट्री है और म्यांमार कंट्री में फर्स्ट ऑफ फेब 2021 से यहाँ पर आर्मी जो है वो दोबारा से रूल कर रही है। जैसे ही लगा कि डेमोक्रेसी जो है उसके पास में डेमोक्रेसी को एस्टेब्लिश करने के लिए जो गवर्नमेंट है, जो यहाँ पर पार्टीज़ हैं वो काम कर रही हैं, तो आर्मी को अपना जो पावर है वो स्नैच होता हुआ दिखाई दिया और उन्होंने दोबारा से यहाँ पर अपने आप को पावर में वो लेकर के आए, जिसको लेकर के काफ़ी लंबे टाइम से प्रोटेस्ट भी देखने को मिल रहा है। तो ये है हमारा म्यांमार से टच होता हुआ हमारा नॉर्थ ईस्ट। तो सबसे ज़्यादा अगर हम बात करें तो मिजोरम जो स्टेट है वो यहाँ पर अपनी बॉर्डर शेयर करता है। तो इसी को लेकर के कुछ डाटा रखे गए हैं कि जब से म्यांमार में मिलिट्री ने अपना रूल करना स्टार्ट किया है तब से मिजोरम जो एक लॉन्ग बाउंड्री शेयर करता है किसके साथ में, म्यांमार कंट्री के साथ में, वहाँ पर जो म्यांमार नेशनल है उनकी क्रॉसिंग का काफ़ी ज़्यादा इशू देखने को मिल रहा है। साथ ही साथ में जो ड्रग्स को लेकर के जो इशू है वो भी काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो गए हैं। मतलब हमारे नॉर्थ ईस्ट में एक तरीके से स्टेबिलिटी लाने के लिए हमारा जो बॉर्डर एरिया है और उससे लगते हुए जो स्टेट है, जो कंट्री है, उनमें स्टेबिलिटी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तभी जा कर के इन इशू को हम सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर जो आर्टिकल है वो राजस्थान स्टेट को लेकर के है। देखो राजस्थान, आप सभी को पता है कि राजस्थान का जो वेस्टर्न पार्ट है वो थार डेजर्ट है और थार डेजर्ट में जो सन रेज है उसकी इंटेंसिटी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है। अब इसी की वजह से जो सोलर प्रोजेक्ट जो है वो मैक्सिमम वहाँ पर एस्टेब्लिश किए जा रहे हैं। अब दूसरा बेसिक पॉइंट अगर हम बात करें तो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो है वो यहाँ के रीजन में पाया जाता है, थार डेजर्ट वाले रीजन में पाया जाता है, गुजरात वाले रीजन में पाया जाता है। अब यहाँ पर जैसलमेर जो है, जो गुजरात राजस्थान स्टेट का वेस्टर्न डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पर कुछ सोलर प्रोजेक्ट एस्टेब्लिश करने की बात की जा रही है। तो इसको लेकर के कुछ एक्टिविस्ट एक्टिविस्ट जो हैं वो एक 225 किलोमीटर यात्रा जो है वो कर रहे हैं अपने पैरों पर चल करके, ताकि एंडेंजर्ड सेक्रेड ग्रोव्स को बचाया जा सके। देखो दो पॉइंट हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। पहला तो यहाँ पर फॉरेस्ट रीजन जो है जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, स्पेसिफिक अगर हम बात करें जो भी यहाँ पर वाइल्ड लाइफ है उसके लिए और ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के लिए, तो यहाँ पर जब सोलर प्रोजेक्ट एस्टेब्लिश किया जाएगा तो फॉरेस्ट रीजन को काट दिया जाएगा। ओके, दूसरा बेसिक प्रॉब्लम क्या है कि जो great Indian bustard solar project establish किए जाएंगे उनकी पॉपुलेशन जो है इनके इनको लेकर के सोलर प्रोजेक्ट को लेकर के जब ट्रांसमिशन लाइन यहाँ पर एस्टेब्लिश की जाएंगी तो उसकी वजह से उनकी संख्या जो है वो फिर से कम हो जाएगी। तो जो भी हमारे सुप्रीम कोर्ट के गाइडलाइंस है उनको हम फॉलो नहीं कर पा रहे हैं। तो यहाँ पर बेसिक फोकस ये होना चाहिए कि जो भी हमारा फॉरेस्ट एरिया है वो भी रहना चाहिए, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो हमारी फॉरेस्ट पॉलिसी है उसके अकॉर्डिंग अगर हम बात करें 33% जो है वो इंडिया का फॉरेस्ट से कवर होना चाहिए, इतना एरिया नहीं है। तो इस तरीके से हम सोलर प्रोजेक्ट को एस्टेब्लिश करने के लिए जो भी इस तरीके से कटिंग की जा रही है ट्रीज एरिया की, देखो फोकस किया जाना चाहिए कि वो बैरन एरिया जहाँ पर प्रोडक्टिविटी जो है या कनेक्टिविटी जो है वो अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के ऊपर ना देखने को मिले, उन्हीं एरिया को फोकस करते हुए सोलर प्रोजेक्ट जो है वो एस्टेब्लिश होने चाहिए। देखो यहाँ पर बात की गई है ओरान की। ओरान मतलब आ, कुछ ऐसा एरिया जो एक तरीके से सेक्रेड एरिया है, जिसको लोग जो है वहाँ पर जो पेड़ पौधे हैं उनकी रक्षा करते हैं, पूजा करते हैं, मतलब किसी विलेज एरिया के आसपास वाला एरिया जो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है उस विलेज के एस्टेब्लिशमेंट के लिए, क्योंकि वहाँ पर जो भी उनके एनिमल हैं वो वहाँ पर ग्रेजिंग के लिए जा सकते हैं। तो ये एरिया जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसीलिए ये जो प्रोटेस्ट है वो देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट आर्टिकल जो है वो मणिपुर स्टेट को लेकर के है। देखो मणिपुर के जो सीएम बने थे उन्होंने 2017 में जब वो सीएम बने तो उन्होंने कैंपेन लॉन्च किया था कि यहाँ पर मणिपुर में जो ट्राइबल लोग हैं ज़्यादातर वो क्या करते हैं कि वो कोशिश करते हैं कि जो नारकोटिक क्रॉप है उसको यहाँ पर उगाया जाए। तो वहाँ के जो सीएम हैं उन्होंने उसी टाइम से इस बात के ऊपर फोकस किया था कि नारकोटिक जो क्रॉप है उसको लेकर के कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया जाएगा। और इस साल जो है वो प्रेजेंट टाइम में जो वहाँ के ट्राइबल चीफ हैं उन्होंने अलाउ किया है और जो भी माउंटेनियस स्लोप रीजन है वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इसकी खेती की जा रही है, फार्मिंग की जा रही है। तो इसको लेकर के वहाँ की जो गवर्नमेंट है वो नो कॉम्प्रोमाइज़ मोशन में यहाँ पर अपना जो इम्प्लीमेंटेशन है वो करने की कोशिश कर रही है, क्योंकि उनका मेन मानना ये है कि इसकी वजह से जो यूथ है हमारा वो काफ़ी ज़्यादा रॉन्ग वे में अपने आप को डायरेक्टली लेकर के जाता है। तो इन सभी को अगर हमें रोकना है तो नारकोटिक क्रॉप जो है उसका यहाँ पर डेवलपमेंट एस्टेब्लिशमेंट नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो जम्मू कश्मीर वाले रीजन को लेकर के है। तो यहाँ पर देखो एक बात बताई गई है कि कश्मीर में अभी तक अगर हम बात करें तो एक स्पेसिफिक एक डिश वहाँ पर बनाई जाती है जिसको बोला जाता है हेरिसा। ये जो हेरिसा डिश है इसको बनाने में काफ़ी ज़्यादा, मतलब एक तरीके से आप बात कीजिए कि जो पावर जो है बॉडी में वो काफ़ी ज़्यादा होनी चाहिए और इसको बनाने के लिए जो प्रोसीजर है उसमें मैन का इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा देखने को मिलता था। लेकिन यहाँ की जो विमेन है वो आगे आई हैं और इस प्रोजेक्ट में जो विंटर सेशन में स्पेशली ये जो डिश है वो बनाई जाती है। तो पहले ही देखने को मिलता था कि काफ़ी ज़्यादा इशू रहते थे, मतलब प्रोडक्टिविटी कम और जो कंजम्पशन है वो ज़्यादा। तो यहाँ पर जम्मू एंड कश्मीर का जो स्पेशल स्टेटस रिमूव हुआ, जिसके बाद में टूरिस्ट और ये जो सब कुछ है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ होंगे, तो इनकी स्पेशल डिश है तो इसका कंजम्पशन जो है और ज़्यादा इंक्रीज़ होगा। तो यहाँ की जो वीमेन है वो इस इंडस्ट्री में वो अपने आप को लेकर के आई हैं ताकि जो फोकस किया जा सके और ज़्यादा से ज़्यादा जो है इस प्रोडक्ट को बनाया जा सके। अब यहाँ पर शेख हीरा जो है वो उन फर्स्ट फ्यू वीमेन में से हैं जिन्होंने हेरिसा सेलिंग का काम जो है वो अपने अंडर किया है, वरना ये जो काम है वो मेल डोमिनेटेड सेक्टर माना जाता था। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, यहाँ देखिए साइंस पेज पर। तो देखो यहाँ पर दो बात बताई गई है। पहले डायबिटीज़ को कैसे हम ख़त्म कर सकते हैं, तो इसको लेकर के एक रिसर्च किया गया और रिसर्च रिसर्च में ये बताया गया कि इंटरमिटेंट डाइट या फिर कैलोरी रिस्ट्रिक्टेड डाइट को अगर फॉलो किया जाता है तो डायबिटीज़ की जो केसेज हैं, टाइप टू डायबिटीज़ जो है उसको भी रेमिट किया जा सकता है, ख़त्म किया जा सकता है। इस तरीके के रिजल्ट जो हैं वो देखने को मिले हैं। नेक्स्ट यहाँ पर जो आर्टिकल है, देखो टाइम के साथ में अगर हम बात करें तो न्यूट्रिशन वैल्यू अगर बच्चों में कम रहती है तो उसका इफेक्ट देखने को मिलता है उनके ग्रोथ में और माइंड के डेवलपमेंट को लेकर के। तो इस तरीके के केसेज जो हैं वो देखने को मिल रहे हैं कि सिर्फ न्यूट्रिएंट सप्लीमेंट्स को लिया जाए और बच्चों को स्मार्टर बना दिया जाए। तो यहाँ पर ये बताया गया है कि सिर्फ न्यूट्रिएंट सप्लीमेंट्स की सहायता से आप बच्चों को स्मार्टर नहीं बना सकते हो, उनकी फिजिकल एक्टिविटीज़, एक्सरसाइज, ये सारी चीज़ें जो हैं वो आपको फोकस करनी होगी। और इन सभी के बेसिस पर मतलब हमें ज़रूरत है कि फूड जो है वो एक प्रॉपर वे में हो, न्यूट्रिशन वैल्यू जो है उसमें बनी रहे, साथ ही साथ में जो एक्सरसाइज बिल्ड मसल्स हैं उनके ऊपर भी फोकस किया जाए। तो दोनों का जब एक तरीके से इंक्लूजन होता है तब जा कर के जो ह्यूमन है उसके माइंड का डेवलपमेंट एक अच्छे लेवल का देखने को मिलता है। तो सिर्फ न्यूट्रिएंट सप्लीमेंट जो है उसके ऊपर मेन फोकस करने की ज़रूरत नहीं है, स्पेसिफिक जो एक प्रोसीजर है उसके ऊपर फोकस रहना ज़्यादा ज़रूरी है, तभी रिजल्ट जो है वो देखने को मिलेगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है एफ ए क्यू पेज पर और यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं कि इंडिया की जो फॉरेन पॉलिसी है उसमें हमें क्या चेंज देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ पर हम अलग-अलग पॉइंट के बारे में डिस्कस करेंगे, लेकिन मेन कंक्लूजन ये है सभी पॉइंट का कि इंडिया प्रेजेंट टाइम में अपनी फॉरेन पॉलिसी को अपने खुद के इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग फॉलो कर रहा है। मतलब अदर कंट्रीज से हमारे क्या रिलेशन होंगे, क्या ट्रेड एग्रीमेंट्स होंगे, इसमें इंडिया अपने जो भी इंटरेस्ट हैं, अपने जो भी प्रॉफिट हैं, बेनिफिट हैं, उनके अकॉर्डिंग यहाँ पर फोकस करने की बात कर रहा है। तो 2022 साल की यहाँ पर बात की गई है, काफ़ी डिफिकल्ट ईयर रहा जियोपॉलिटिकल एंड डिप्लोमेटिक स्टेज के ऊपर। रशिया यूक्रेन वॉर जो है इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट देखने को मिला, लेकिन इंडिया ने यहाँ पर अपनी जो चॉइसेज हैं उनको यहाँ पर डेवलप किया, जो काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट रहा इंडिया के लिए। देखो प्रेजेंट टाइम में ग्लोबलाइजेशन के साथ साथ में पोलराइजेशन देखने को मिल रहा है, जैसे पूरा वर्ल्ड जो है वो वेस्टर्न कंट्रीज़ में और एक तरीके से रशिया सपोर्टेड कंट्रीज़ जो हैं इनमें कन्वर्ट हो रहा है। तो इंडिया जो है उन्होंने ईयू के साथ में भी, यूरोपियन यूनियन, यूरोपियन कंट्रीज़ के साथ में भी, यूएस के साथ में भी और रशिया के साथ में भी अपने जो रिलेशन है उनको मेंटेन करने की कोशिश की है। जैसे कि रशिया को रिस्ट्रिक्शन करने के लिए जब जब कोशिश की गई कि जैसे अलग अलग सेगमेंट पे ह्यूमन राइट्स काउंसिल पर या फिर United Nation Security Council, United Nation General Assembly, इन सभी में जब रिजोल्यूशन पास की गई तो इंडिया ने वहाँ पर एब्सटेन पॉलिसी फॉलो किया। दूसरा, रशिया का जो ऑयल प्राइजेज है उसको उसको रिस्ट्रिक्शन करने की बात की तो इंडिया ने अपने पर्सनल इंटरेस्ट के बेसिस पर जो है उनके साथ में अपने रिलेशन को मेंटेन किया। यूरोपियन कंट्री जो है उन्होंने काफ़ी इन्फ्लुएंस करने की कोशिश की इंडिया को कि रिस्ट्रिक्शन में इंडिया भी शामिल हो, क्योंकि इंडिया का जो डिपेंडेंसी है वो रशिया के ऊपर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर इंडिया ने अपने अकॉर्डिंग, अपने पर्सनल इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग ये सारे जो रूल्स एंड रेगुलेशन है उनको हम फॉलो करने की बात हमने की है। ओके, दूसरा अगर हम बात करें तो यहाँ पर देखो, वैसे इंडिया जो है सिर्फ रशिया और यूक्रेन वॉर में अपनी एब्सटेन पॉलिसी को फॉलो कर रहा है अलग अलग रेजोल्यूशन के टाइम में, लेकिन रशिया के साथ में डिस्कशन करते हुए इंडिया ने ये फोकस किया था कि ये जो प्रेजेंट टाइम जो है वो वॉर वाला टाइम नहीं है, हमें फोकस करना चाहिए पीस के लिए और स्टेबिलिटी के लिए। ओके, दूसरा अगर हम बात करें तो देखो 2023 में इंडिया जो है वो प्रेसिडेंसी करेगा जी ट्वेंटी ग्रुप की और S C O Shanghai Cooperation Organisation की। तो इस टाइम डिफरेंट समिट्स के लिए बहुत सारे फॉरेन कंट्रीज़ के जो मेंबर्स हैं वो इंडिया की विजिट पर रहेंगे। साथ ही साथ में इंडिया प्रेजेंट टाइम में फोकस कर रहा है सभी जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है उनको लेकर के। इंडिया दोबारा से अपने लेवल पर कोशिश कर रहा है कि सभी कंट्रीज़ के साथ में जो उनके रिलेशन है उनको कोशिश की जाए, और इसी को लेकर के इंडिया ने यूएई, ऑस्ट्रेलिया के साथ में ट्रेड एग्रीमेंट साइन किया है और European Union, Gulf Cooperation Council, Canada, इन सभी के साथ में डिस्कशन जो है चल रहा है। इंडिया ने US led Indo Pacific Economic Forum को ज्वाइन किया। साथ ही साथ में अगर हम बात करें तो दो इंडिया जो है वो 15 nation Asian Regional Comprehensive Economic Partnership इनसे बाहर हो गया। तो ये पॉइंट ये दिखाते हैं कि इंडिया जो है जहाँ पर उनका पर्सनल इंटरेस्ट इंश्योर हो रहा है उसी को फोकस करते हुए अपना काम कर रहा है। जी ट्वेंटी ग्रुप की प्रेसिडेंसी जो इंडिया को मिली है उसमें इंडिया ने फोकस किया है कि नेक्स्ट वन ईयर में हम क्लाइमेट चेंज को लेकर के फोकस करेंगे, वीमेन लेड डेवलपमेंट को लेकर के फोकस करेंगे, मल्टीलेटरल रिफॉर्म किए जाएंगे और अदर जो की इंपॉर्टेंट इशूज है उनको फोकस करते हुए काम किया जाएगा। नेबर्स की अगर हम बात करें तो श्रीलंका को जब जब ज़रूरत हुई प्रेजेंट टाइम में इशू वहाँ पर इकोनॉमिक क्राइसिस देखने को मिला, इंडिया ने असिस्टेंस प्रोवाइड की। साथ ही साथ में अदर रीजनल कंट्रीज़ के साथ में अपने रिलेशन जो है उनको हमने बेहतरीन किया। कोविड के टाइम में जो भी हमारी इंपॉर्टेंट स्ट्रेटजी है, जो भी वैक्सीन है, ये सब हमने प्रोवाइड की। पाकिस्तान के साथ में जो हमारा रिलेशन जो चल रहा है वो रेगुलर है। चाइना के साथ में हमारे चाइना और इंडिया के जो रिप्रेजेंटेटिव है उनकी रेगुलर मुलाकात भी हुई, लेकिन जो डिस्कशन है वो एक तरीके से रिलेशन हेल्दी रिलेशन में चेंज नहीं हो पाया। और इसी को लेकर के बोला गया है कि जी ट्वेंटी की जब मीटिंग होगी तब फिर से इंडिया जो है वहाँ के प्रेसिडेंट के साथ में मिलकर के जो इशू हैं, जैसे कि अभी अरुणाचल प्रदेश के यांगत्से वाले एरिया में देखने को मिला, उन सभी को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे।
तो मेन फोकस ये है कि इंडिया अपनी फॉरेन पॉलिसी को अपने पर्सनल इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग, कंट्री के इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग जो है वो फोकस कर रहा है। यहाँ पर कोविड के जो केसेज है उसके बारे में बताया गया है कि देखो कोविड के जो केसेज है वो इंक्रीज हो रहे हैं, चाइना में काफ़ी ज़्यादा इशू देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ पर बताया गया है कि चाइना की जो वैक्सीन है शायद वो ज़्यादा एप्लीकेबल नहीं है, लेकिन इंडिया की अगर हम बात करें तो इंडिया में हर्ड इम्यूनिटी जो है इंक्रीज हुई है, वैक्सीनेशन प्रोग्राम भी अच्छे से एस्टेब्लिश हमने किया है, तो इसका जो रिजल्ट है वो ज़्यादा देखने को इंडिया में नहीं मिलेगा। यहाँ पर इकोनॉमी को लेकर के की गई है कि inflation, other other issue, Russia Ukraine war जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम, कोविड के केसेज। तो यहाँ पर बताया गया है कि हमारी जीडीपी ग्रोथ रेट जो है जिस तरीके से देखने को मिल रहा है उस तरीके से हम जो है वो अपने आप को अच्छे से कम बैक करेंगे और अच्छे से एस्टेब्लिश कर पाएंगे। तो ये आज का हमारा the Hindu newspaper का डिस्कशन था। अगर आप यहाँ तक आए हैं, वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Okay, thank you.